नमस्कार, मेरे YouTube के चैनल GO vlogs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में कहा है, राम न सकही राम गुण गाई। मानी भगवान राम भी अपने श्री मुख से राम नाम की महिमा का वर्णन नहीं कर सकते हैं। और आज की रिसर्च भी मैं इसी के ऊपर लाया हूँ। ये वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और नए साल की शुरुआत भी हो चुकी है। और जो व्यक्ति, जो भक्त लोग सिद्धि की प्राप्ति करना चाहते हैं, जो काम उनका कभी होता ही नहीं है, उन कार्यों को भी सहजता से, दुर्लभ से दुर्लभ कार्यों को सहजता से, सरलता से प्राप्त करना चाहते हैं। आप किसी भी भंवर में फंसे हुए हो, किसी भी प्रकार की परेशानी में हो, ये ऐसा महामंत्र है, ये ऐसी सिद्धि देने वाला मंत्र है। यकीन मानिएगा, अगर इसी की विधि के अनुसार आपने अगर काम कर लिया तो यकीनन आपको दुर्लभ सिद्धि की प्राप्ति हो जाएगी। यही रिसर्च हमारी है और चलते हैं इस रिसर्च पे। इस भारतवर्ष की सनातन पद्धति में आप सभी लोग जानते हैं कि भगवान के नाम का जप सर्वोत्तम सर्वोत्तम माना गया है, सर्वोत्कृष्ट माना गया है। इसीलिए प्रत्येक भक्त भगवान के नाम का आश्रय लेता है। अब हमें क्यों करना चाहिए भगवान नाम का जप, क्यों करना चाहिए हमें माला का जप? माला जाप करते हैं ना, इसी विषय पे मैं एक सिद्धिप्रद मंत्र आपको दे रहा हूँ, इसकी विधि दे रहा हूं। इसके विषय में मैंने थोड़ा शोध किया है तो लिंग पुराण में जो पूर्व भाग है उसका, उसके श्लोक में कहा गया है, जपेन पापम समयेद येसम यतत् कृतं जन्म परम पराशु जपेन भोगान जयते च मृत्युं जपेन सिद्धिं लभते च मुक्तिम। ये लिंग पुराण में कहा गया है। जो भक्त माला में भगवान का जप करता है उसके लिए सब कुछ सुलभ हो जाता है, कुछ भी उसके लिए दुर्लभ नहीं रह जाता है, इसमें ये कहा गया है। और हमारे शास्त्रों में तीन प्रकार के जप की व्यवस्था बताई गई है, उपांशु जप, वाचिक जप और मानसिक जप। और इसके विषय में जो मैंने शोध किया है और सभी विद्वान लोग जानते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये मेरा शोध है, लेकिन मैं अपने दर्शकों के लिए लाया हूँ। उसमें नरसिंह पुराण में लिखा गया है, वाचिकश्च उपांशुश्च मानस स्त्री विदम स्मृतः त्रयाणाम जप यज्ञानाम श्रेयान स्वाद उत्तोत्तरम। मानी क्या कहा गया, उपांशु जप के बारे में बताया गया है। आपके ओंठ हिल रहे हैं, आप शब्द ले रहे हैं, लेकिन आप ही सुन रहे हैं। आपके पास अगर कोई व्यक्ति बैठा है या इधर बैठा है, उसको सुनाई नहीं दे रहा है, ये उपांशु जप है। अब है वाचिक जप, अर्थात जिस नाम का आप जाप कर रहे हैं, आप स्वयं भी सुन रहे हैं और सब लोग भी, आसपास बैठे हुए लोग भी, उनको भी सुनाई पड़ रहा है, उसको वाचिक जप कहते हैं, मानी जो बोलने वाला। अब है एक है मानसिक जप, माने आपके मन ही मन में जो आप बोल किसी से बातें भी कर रहे हैं, लेकिन मन में आपका भगवान के नाम का जाप सुनाई दे रहा है। अब शास्त्रों के अनुसार आपको कौन से जप का आश्रय लेना चाहिए, तो इसके विषय में हमारे शिव पुराण में कहा गया है, ठीक है ना। उसमें कहा गया है, वाचिकस्यत्वेक एव स्वादु उपांशु सतम उच्यते सहस्त्रम मानसः प्रोक्तः सगर्भस्तु शताधिकः। अर्थात आप यदि वाचिक जप करते हैं तो यह जप केवल एक गुणा फल आपको देता है। अगर आप उपांशु जप करते हैं तो आपको सौ गुणा फल की प्राप्ति होती है। लेकिन जब आप मानसिक जप करते हैं तो लाखों गुणा फल की आपको प्राप्ति होती है। लेकिन यदि आप माला जप करते हैं तो कभी भी देखिए, माले के कुछ नियम है। आपने देखे होगा कि कुछ लोग क्या करते हैं कि जो ये माला है ना, ये मेरे पास रुद्राक्ष की है, हो सकता है आपके पास तुलसी दल की हो, हो सकता है आपके पास स्फटिक की हो, क्योंकि अलग-अलग माला का अलग-अलग विधान है। तो क्या करते हैं कई लोग ऐसे दिखा के कर लेते हैं, या ऐसे बस में चल रहे हैं, कहीं भी घूम रहे हैं, माला जप कर रहे हैं। भाई ये माला जप करने का सही नियम नहीं है और इसका एक परसेंट भी फल आपको प्राप्त नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हमारे शास्त्र में कहा गया है स्नान, दान और ध्यान ये केवल गुप्त रूप से होनी चाहिए। इसलिए जब भी आप माला का जप करो तो कभी भी हाथ में लेकर इसका जप नहीं कहा करना चाहिए। इसके लिए हमारे शास्त्र कहते हैं, एक श्लोक आता है इसमें, वस्त्रेणाच्छादः तो करम दक्षिणम यो सदा जपेत तस्य ततः सफलम जप्यम तद्द्विनम फलम स्मृतः। अर्थात जो इंसान खुली माला में जप करता है उसको जप की, जो जप का फल है उसकी प्राप्ति नहीं होती है। अब यदि आप माला जप कर रहे हैं तो हमारा शास्त्र कहता है, हस्तो नाभि सम्मो कृत्वा प्रातः संध्या जपम चरेतः हत समो तो करो मध्य सायं मुख समो करो। मानी क्या कहा गया है कि जब आप सुबह जाप करते हैं तो आपका जो है, जो ये माला है, इस प्रकार से आप माला को डालेंगे। मैं इसकी विधि अभी बताता हूँ आपको। तो सुबह क्या होना चाहिए वाला, आपके नाभि के समीप इसका जो है माला नाभि के समीप होनी चाहिए। अगर आप दोपहर में मध्याह्न के समय जो है माला जाप करते हैं तो ये हृदय के आगे आपके माला का जाप माला होनी चाहिए। अगर आप शाम के समय, संध्या के समय जो है माला जाप कर रहे हैं तो मुख के समीप जो है आपकी माला होनी चाहिए, तो इससे फल मिलता है। अब यहाँ पे जो है दिशा के बारे में बताया गया है कि आपको किन दिशाओं का जो है ध्यान रखना चाहिए। तो इसमें कहा गया है अगर सुबह के समय आप माला जाप कर रहे हैं तो जिस तरफ से सूर्य निकलता है पूर्व दिशा या उत्तर दिशा की तरफ आपका मुख होना चाहिए। अगर आप संध्या के समय जो है माला जाप कर रहे हैं तो पश्चिम की तरफ जो है आपका जो है मुख होना चाहिए। तो इससे माला जप का जो है आपको फल मिलता है। अब देखिएगा माला जप का फल जो है, आप कैसे माला जाप करेंगे, इसका क्या नियम है। देखिए, कभी भी माला को खुले में जाप ना करें। जो ये माला है ना, इसको खुले में जाप ना करें। और जब भी आप माला लें, माला ला के एकदम जाप शुरू ना करें। इसको पहले हाथ में लें और अपने पास थोड़ा गंगा जल, जैसे मेरा रखा हुआ है, इसमें थोड़ा इसमें गंगा जल छिड़क ले, इसको शुद्ध कर ले, ठीक है ना। इसको अक्षत, इसमें जो है चंदन, इसमें कुमकुम लगा ले। और इसका एक मंत्र है माम माले महामाये करके, और जो कहाँ मिलेगा आपको, ये दुर्गा सप्तशती है, आपके पास भी होगी, लेकिन दुर्गा सप्तशती ये गीता प्रेस गोरखपुर वाली ले आना, ये शुद्ध होती है। कोई भी धार्मिक किताबें हैं आप गोरखपुर वाली ले आना। और इसमें एक जगह पे जो है जहाँ पे भगवती का नरवाण मंत्र है, वहां पे जो है इसके बारे में ये मंत्र दिया गया है। इसमें तो पृष्ठ संख्या पचपन है ये, तो इसमें यहाँ पे जो है ये लिखा गया माम माले महामाई। तो इस मंत्र को बोल करके इसको शुद्ध करें, फिर ओम ह्रीं अक्षमालिकाये नमः करके अब माला का जाप कैसे करना है देखिएगा। ये आपकी जो है ये, ये आपकी रिंग फिंगर है जिसमें मैंने रिंग पहनी हुई है, रिंग फिंगर है, ठीक है ना। आप ये सुमेरु पर्वत है, ये यहाँ माला इसमें रख लीजिएगा, अंगूठा ऐसे रख लीजिएगा, और यहाँ से जैसे पंचाक्षरी महामंत्र है, कोई भी आप मंत्र जप कर रहे हैं जो गुरु ने दिया हुआ है वही मंत्र सिद्ध होता है। कागजों से लिया गया मंत्र या जो है यूट्यूब वगैरह से लिया गया मंत्र कभी भी फलदायी नहीं होता है, उसका कोई फल आपको नहीं मिलता है, न सिद्धि मिलती है। अगर आपके कुल पुरोहित ने, जो कुल के पुरोहित हैं, जिनको आपने गुरु माना है, आपके वंश ने गुरु माना है, उन्होंने अगर गुरु मंत्र दिया है तो वही सिद्ध होता है, लेकिन तरीका यही है, ठीक है ना। यहाँ पे रखेंगे और इससे जैसे ओम नमः शिवाय, अब बोलना आपने बाहर नहीं बोलना, मैं ही सुन रहा हूँ, ठीक है, ओंठ हिल रहे, मैं ही शब्द ले रहा हूँ। और एक बार बोल के एक माला पीछे, एक बार बोल के एक माला पीछे, फिर बोल के, इस प्रकार से आपने जो है मंत्र का ध्यान करना है, ठीक है ना। और जब ये माला खत्म हो यहाँ पे आए तो इस सुमेरु को पार नहीं करना है। अगर आप दूसरी माला जाप करते हैं तो ये इस तरह से पलट दीजिए, ये माला है ना, इस तरह से आप पलट दीजिएगा, इसको लाएंगे मत, इसको लाएंगे मत, चाहे कितनी भी माला करो। अब माला कैसी करनी है एक चीज़ देखिएगा, कभी भी खुले में माला का जाप ना करें। एक शुद्ध आसन बिठाएं, ठीक है ना। और उस आसन में पालथी मार करके बैठें और तभी माला का जाप करें। एक नियम तो यही है। अब इसमें ये आपकी एक जो है शुद्ध कपड़ा हो या ये गोमुखी आती है, इसमें माला डालें, इसमें ऐसे रखें और ये तर्जनी द्वार है, ये तर्जनी निकाल दें, ये वाली उंगली, ये लगनी नहीं चाहिए माला पे, नहीं तो इसका जो है फल नहीं मिलता है। और इस प्रकार से आप जो है सुबह के समय ऐसा, शाम के समय, मध्याह्न के समय ऐसा और शाम के समय इस प्रकार से आप जाप करें। दिशा मैंने बता दिया है। सबसे अच्छा होगा, मैं पूरा विस्तार में तो नहीं बता रहा हूँ, लेकिन कुछ अगर आप पहले गुरु का ध्यान करें, ओम गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः गुरुर् साक्षात परब्रह्मं तस्मै श्री गुरुवे नमः। और फिर जो है पानी लें, ओम हस्तम प्रक्षालयः, अब पीछे हाथ धो लें, ओम हरियम महा, ओम ऋग्वेदाय स्वाहा, यजुर्वेदाय स्वाहा, सामवेदाय स्वाहा, और ओम अथर्वेदाय नमः, हस्तं प्रक्षालयः, ठीक है ना। पुंडरीकाक्षं पुनातुः, पुंडरीकाक्षं पुनातुः, भगवान पुंडरीकाक्षं पुनातुः। फिर हो सके तो ऐसा लें, ओम आपो हिष्टामयो भुवस्तानः ऊर्जे ददत्तन महेरणायो चक्षुषे यो वः शिवतमो रसस्तस्य भाजयते हनस्तीरीव मात्रः तस्मा अरंगमामौ यसक्षयाये जिन्वथो आपो जनः यथाचनः। फिर ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोऽपि वा यो स्मरेतः पुण्डरीकाक्षं सहवायाभ्यन्तर शुचिः। ओम पृथिवीति मन्त्रस्य मेरुपृष्ठो ऋषि सुतलं छन्दः कृमो देवताः आसन्न पवित्रकर्णिः विनियोगः। ओम पृथिवी त्वया धृता लोका देवी त्वं विष्णुना धृता त्वं च धार्यो मां देवी पवित्रं कुरु च शासनम्। अब अगर ये मंत्र नहीं बोल सकते तो भी ये लें, ठीक है ना। और जो है पानी जो है छिड़के आसन को शुद्ध करें और फिर भूदेवी को नमस्कार करें, पृथ्वी को, हैं, और जो है माथे पे लगाएं, फिर अपने यहाँ पे इसको छुएं और ठीक है, मंत्र नहीं आता कोई बात नहीं। और फिर तिलक वगैरह करके धूप दीप जला करके बढ़िया से फिर बैठें और जिस प्रकार से माला को शुद्ध करने के लिए मैंने कहा शुद्ध करें और जो है माला का जाप करें। यकीन मानिएगा, अगर आप इस प्रकार से जाप करते हैं तो यकीनन ये माला जो है सिद्ध हो जाएगी। और माला जपते समय जो मन की इच्छा आपके मन में आती है वो इच्छा निश्चित ही पूर्ति होगी।
अब इसमें अलग-अलग जाप हैं, गुरु के दिया हुआ जाप अलग है, आप शादी नहीं हो रही है उसकी माला अलग है, उसका जाप अलग है, उसकी विधि अलग है। विधि यही है लेकिन मंत्र अलग है। लक्ष्मी की प्राप्ति करने का स्फटिक की माला में रात्रि के समय पश्चिमाभिमुख होकर के या भगवान के सामने होकर के मंत्र अलग है, विधि यही है। अन्य प्रकार की सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए मंत्र अलग है, लेकिन जो है विधि यही है। ये सर्वोत्तम विधि मानी गई है और मैंने शास्त्र प्रमाण के साथ आपको लिखा हुआ है। अंत में मैं उन लोगों का बड़ा धन्यवाद करना देना चाहता हूँ, उन लोगों को जो निरंतर हमारे चैनल को आर्थिक रूप से बड़ा सहयोग दे रहे हैं। काफ़ी लोग हैं, उसमें से जो बिल्कुल समर्पण की भाव रखते हैं, ये करुणेंद्रा कुमार वर्मा जी हैं, के के वर्मा जी, और सीलू सिंह जी हैं, अनिल बिठल जी हैं और विक्रम परिहार जी हैं, मुख्य हैं। और भी बहुत सारे हैं, उन लोगों का भी मैं नाम लूँगा अगली वीडियो में, ठीक है। नहीं अभी थोड़ा समय नहीं मिल पाए तो मैं नोट नहीं करा हूँ। उनका मैं बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि उनकी वजह से जो है ये चैनल काफ़ी ग्रो कर रहा है और आप सभी दर्शकों की वजह से भी ये चैनल काफ़ी ग्रो कर रहा है। अगर आप लोग भी इस चैनल को आर्थिक रूप से थोड़ा सहयोग प्रदान करना चाहते हैं तो मैं इसमें अपना पेटीएम नंबर, अपना स्कैनर और अकाउंट डिटेल भेज रहा हूँ। आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार जितना हो सके मंथली रूप से जो है चैनल सहयोग ज़रूर करें। भाग्येश कुलकर्णी जी भी हैं हमारे कर्नाटक से, वो भी हमेशा बहुत सहयोग करते हैं। हमारे जो है मनीष जोशी जी जमशेदपुर से हैं, हमारा जो है अरुण त्रिपाठी जी छत्तीसगढ़ से हैं और बड़े सहयोग ये लोग करते हैं। दिल्ली से भी हमारे एक दो दोस्त हैं, सौरभ तिवारी जी हैं, काफ़ी ये सहयोग करते हैं हमारा। तो मैं इन लोगों का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ और ईश्वर जो है भगवान केदार इनको बड़ी तरक्की दे, नए साल में इनका स्वास्थ्य है, इनका परिवार है, आ, इनके जो है बिजनेस है, कारोबार है, उसमें काफ़ी वृद्धि हो, खुशहाल जीवन हो, इष्ट कृपा इनको प्राप्त हो। इन लोगों का मैं विशेष धन्यवाद देना चाहता हूँ। आप लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग भी हमारे साथ जुड़िएगा, बहुत अच्छी से अच्छी जानकारी जो है प्राप्त कर लीजिएगा और आर्थिक सहयोग के लिए प्लीज़ आगे आ जाइएगा और आपके आर्थिक सहयोग की ज़रूरत हमें है। और इससे जो है कुछ हमने सोचा है भगवान के मंदिर वगैरह का, तो उसके बारे में मैं अगली वीडियो में चर्चा करूंगा। लेकिन आपके सहयोग मिलता रहे तो बहुत जल्दी आपको बहुत अच्छा मंदिर देखने को मिलेगा, यहाँ पे रहने को मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय बाबा केदार।